जोहार एंड जय हिंद। सब लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आप लोग के science का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला, ठीक है। और दोस्तों ये आप लोग झारखंड उत्पाद पुलिस, झारखंड क्षेत्र कार्यकर्ता और जैसे जैसे सीजीएल और झारखंड के तमाम जितने भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन होती है जिसमें science पूछा जाएगा दोस्तों, ये क्लासेस आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला, ठीक है। तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा एंड इस चैनल में नए होंगे तो बोलेंगे joharexam को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी इसी प्रकार का आप लोगों को वीडियो आएगा, क्लासेस से आएगी, तो आप लोग सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा, ठीक है। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के हम लोग क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। देखिए आप लोग आज क्लास स्टार्ट करने से पहले देखिए आप लोगों के लिए कुछ लेके आए हैं। देखिए परिणाम आपकी सोच के अनुरूप नहीं होता है, परिणाम आपकी सोच के अनुरूप नहीं होता, वो तो सिर्फ आपकी मेहनत के अनुरूप होता है। सही बात है दोस्तों, अगर आप जो सोचते हैं, सोचने से कोई चीज़ नहीं होता है, बल्कि आप किस तरह का मेहनत कर रहे हैं वो डिपेंड करता है और उसके अनुरूप ही आपको सफलता प्राप्त होता है, ठीक है। इसे आप लोग को लगे रहना है, डटे रहना है। अभी बहुत सारे छात्र नहीं पढ़ रहे होंगे, आप लोग पढ़िए, ठीक है। उसका फ़ायदा आप लोग को शायद है एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। अचानक डेट घोषणा कर देगा सरकार, तभी आप लोग फिर चिल्लाने लगिएगा, चिल्लाने से तभी कुछ नहीं होगा, ठीक है। इसलिए पहले से तैयारी करते रहिए, तब जाके कुछ हो पाएगा, क्योंकि आ, सरकारी नौकरी लेना तो एक दिन में कुछ नहीं होगा, है ना। आप लोग निरंतर थोड़ा ही थोड़ा ही लेकिन रोज़ पढ़ना होगा, तब जाके होगा। सोचिए कि अचानक एग्जाम डेट आ जाएगा, दस बारह घंटा, चौदह घंटा, पंद्रह घंटा पढ़ेंगे, ये कभी पॉसिबल ही नहीं। आप एक दिन पढ़ सकते हैं लेकिन कंटिन्यू नहीं, रोज़ नहीं पढ़ सकते, ठीक है। इसलिए चार पाँच घंटा ही लेकिन कंटिन्यू रोज़ पढ़िए, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज के क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज की एक फर्स्ट नंबर प्रश्न क्या है, मनुष्य में माता के गर्भाशय में स्थित गर्भ को पोषण किसके द्वारा प्राप्त होता है? नाल के द्वारा, गर्भाशय के द्वारा, उल्बीय तरल पदार्थ के द्वारा, फाइब्रॉइड के द्वारा। तो हम लोग इसका जो फर्स्ट का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा, आ, तो इसका जो राइट आंसर आपका ए नंबर यानी कि नाल, ठीक है। देखिए नाल या बीजांडासन या एक क्या है, अंग है, ठीक है। क्या है, ये एक प्रकार का अंग है और जिसके द्वारा गर्भाशय में उपस्थित जो कि भ्रूण के अंग, भ्रूण के शरीर में माता के रक्त का पोषण पहुंचाता है, जिससे भ्रूण की वृद्धि होती है। यह अंग माता और भ्रूण के शरीर में संबंध बनाता है। यह लगभग 22 सेंटीमीटर लंबा होता है। नाल कितना सेंटीमीटर लंबा होता है, तो ये 22 सेंटीमीटर लंबा होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए सेकंड नंबर प्रश्न आप लोग के लिए लेके आए हैं, क्या है, गति का तीसरा नियम कहता है कि प्रकृति में प्रत्येक क्रिया के लिए डैश और प्रतिक्रिया होती है।
बताइए इसका आ, क्या राइट आंसर होगा। ऑप्शन ए में दिया हुआ अलग और विरोध, और बी में दिया हुआ बराबर और समान, सी में दिया हुआ बराबर और विरोध, डी में दिया हुआ बराबर और नगण्य। तो हम लोग को जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सी नंबर, यानी कि बराबर और विरोध, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार प्रकृति में प्रत्येक क्रिया यानी कि बल के लिए एक समान प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए थर्ड नंबर में आपका दिया हुआ है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधों द्वारा एक उपोत्पाद के रूप में इस गैस का मुक्त किया जाता है। किस गैस को मुक्त किया जाता है वो आप लोग बताना है। Carbon dioxide, carbon monoxide, oxygen, nitrogen. तो हम लोग जिसको राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल और राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जल पौधों की जड़ों और द्वारा अवशोषित किया जाता है, ठीक है, और इसी जल के अपघटन से कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए चार नंबर में दिया हुआ कृत्रिम गुर्दा एक ऐसा उपकरण होता है जो खून से नाइट्रोजन का कचरा इस क्रिया के द्वारा हटाता है। किसके द्वारा हटाता है? प्लेनिंग के द्वारा, डायलिसिस के द्वारा, आधान के द्वारा, परिवहन के द्वारा। तो हम लोग को जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा आदान, बिल्कुल सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए कृत्रिम गुर्दा एक ऐसा उपकरण है जो कि खून है ना, क्या है, खून से नाइट्रोजन का कचरा अपोहन प्रक्रिया द्वारा हटाता है। और साधारणतः दो तरह की अपोहन की क्रिया होती है, उदरावन्य अपोहन और रक्तपोहन। उदरावन्य अपोहन घर में रोगी और अकेले या किसी की मदद से की जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों को देखिए दिया हुआ है फाइव नंबर में क्या है, उस उत्पाद को पहचाने जो जैव ईंधन नहीं है। लकड़ी, कोयला, जानवरों का मल, कृषि आ, अच्छा कृषि कचरा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि कोयला, ठीक है। ये जैव ईंधन नहीं है, ठीक है। बाद बाकी लकड़ी हो गया, जानवरों का मल, कृषि कचरा, ये सब जैव ईंधन है, राइट। तो फाइव नंबर प्रश्न आप लोग क्लियर हो गया, ठीक है। देखिए जैव ईंधन फसलों जैसे कि आप लोग पेड़ हो गया, पौधा हो गया, गोबर हो गया, मानव मल हो गया, ये सब आप लोग का जैव ईंधन के अंतर्गत में आता है, ठीक है। और इनका उपयोग बहुत ही आसान होता है और ये प्राकृतिक रूप से नष्ट होने योग्य ईंधन है। कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, ये सब क्या है, पेड़ पौधों के परिवर्तित रूप है, यानी कि पेड़ पौधे जब दबे थे उसके बाद ये सब का निर्माण हुआ, लेकिन इन्हें जैव ऊर्जा नहीं कहा जाता है। लेकिन कोयला, पेट्रोलियम को जैव ऊर्जा नहीं कहा जाता है। क्या है कि देखिए इनके निर्माण में कई हजार वर्ष लगे हैं, जबकि जैव ऊर्जा का निर्माण बहुत कम समय में हो जाता है, होता है कि नहीं। इसीलिए कोयला, पेट्रोलियम ये सबको जीवाश्म ईंधन कहा जाता है, बताइए। चलिए आगे है छह नंबर में देखिए आपका दिया हुआ है क्या, फोटो वेल क्या है, फोटो वोल्टिक सेल वो होते हैं जो डैश ऊर्जा को डैश में रूपांतरित करते हैं, बिजली सूर्य प्रकाश, बिजली गर्मी, गर्मी बिजली, सूर्य प्रकाश बिजली। तो सिक्स का बिल्कुल डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, सूर्य प्रकाश और बिजली, ठीक है। सिक्स का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए देखिए सात नंबर में आपका क्या दिया हुआ है, उत्पादक सूर्य प्रकाशन की ऊर्जा शेष परिस्थिति की तंत्र को उपलब्ध कराते हैं, सही है या फिर एक भी नहीं, गलत, या फिर इसका, इसका ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि सही है, ठीक है। देखिए पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक सूर्य प्रकाश की ऊर्जा शेष परिस्थिति तंत्र को उपलब्ध कराते हैं और ये कथन बिल्कुल ही सही है। उदाहरण के लिए देखिए, मान के चलिए आपको देखिए हरे पेड़ पौधे सूर्य प्रकाश में अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, लेकिन दूसरे जो जीव होते हैं विभिन्न रूप में इस भोजन का उपभोग भी करते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट है, देखिए आठ नंबर में आपका दिया एक पेंसिल जब द्रव में डुबाई जाती है तो किसके कारण मुड़ी हुई प्रतीत होती है? प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, प्रकाश के विभाजन के कारण, या फिर प्रकाश के रंग के कारण। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। अगर कोई भी पेंसिल या फिर कोई भी रोड वगैरह अगर पानी में हम लोग गिरा देते हैं तो वो आप लोगों को हमेशा तिरछा नजर आता है, ठीक है। देखिए जब पेंसिल या छड़ी को पानी से भरे बाल्टी में डुबोया जाता है तो पेंसिल या छड़ी मोड़ी हुई प्रतीत होती है, ठीक है। और जब जबकि अंदर तैरती हुई मछली वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर उठती हुई दिखाई देती है, ये किसके कारण? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही। चलिए नेक्स्ट है, देखिए नौ नंबर में आपका क्या दिया हुआ है, पुरुष नसबंदी की परिभाषा क्या है? पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन को रोकना, पुरुष वास डेफरेंस पृथक कर उनको एक तरह से बांधा या सील किया जाता है। सी में दिया हुआ नसबंदी जिसमें महिला की फेलोपियन ट्यूब को बंद किया जाता है। डी में दिया हुआ है महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन के उत्पादन को रोकना। तो नौ का आपका बिल्कुल बी नंबर ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा, यानी कि एक वो देखिए पुरुष वास डिफरेंस पृथक कर उनको एक अलग तरह से बांधा या सील किया जाता है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल और सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए दस नंबर में आपका क्या दिया हुआ है, एक वाहन के पक्ष दृश्य दर्पण में कौन सा दर्पण होता है? एक वाहन है उसके पीछे के दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण का, अवतल दर्पण का, उत्तल अवतल, अवतल उत्तल। तो हम लोग इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। और देखिए ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जामिनेशन में ये प्रश्न आप लोग को लिए आया है, ठीक है।
देखिए उत्तल दर्पण का और प्रयोग क्या क्या होता है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए, सब नोट डाउन करते जाइएगा, ठीक है। तो देखिए वाहनों के साइड मिरर के पीछे के वाहनों की गति देखने हेतु दूसरा में आपका है रोड लाइटों के सोडियम परावर्तक लंपों में इसका उपयोग हो रहता है अवतल का, है ना। वाहनों की हेडलाइट में देखिए अब हम लोग जानेंगे अवतल का उपयोग, ठीक है। उत्तल का आप लोग दो बता दिए, अब अवतल को बताएंगे, ठीक है। अवतल दर्पण का कहाँ कहाँ उपयोग होता है, देखिए अवतल का आप लोग जान लीजिए। वाहनों की हेडलाइट में, वाहन के जो हेडलाइट रहता है उसमें किस दर्पण का प्रयोग जाता है, अवतल दर्पण का। देखिए नाक हो गया, कान, आंख, दांत, गला आदि के डॉक्टर किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, अवतल दर्पण का, ठीक है। देखिए इससे आप लोगों को बहुत सारा प्रश्न मिल गया है ना। चलिए नेक्स्ट है, देखिए ग्यारह नंबर में क्षारीय व्यवहार के बढ़ते क्रम को चुने। पानी acetic acid H C L, H C L acetic acid पानी, एसिटिक एसिड एच सी एल पानी, एच सी एल पानी, एसिटिक एसिड। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल बी नंबर, यानी कि H C L acetic acid पानी। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आपका हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए आपका बारह में क्या दिया हुआ है, जब समांतर में संयोजित होते हैं तो उपकरणों के बीच का कोई विभाजन नहीं होता, तापमान का, वोल्टेज का, विद्युत धारा का, प्रतिरोध का। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कि विद्युत धारा का। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। देखिए किसी विद्युत परिपथ को दो तरीके से बनाया जा सकता है। पहला जो है श्रेणी क्रम, आ, तो श्रेणी क्रम क्या है, तो देखिए जिस परिपथ में सभी घटक श्रेणी क्रम में यानी कि कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है, जुड़ा हुआ है, उसे हम लोग श्रेणी क्रम कहते हैं। इसमें देखिए हर एक घटक से समान धारा प्रवाहित होती है। सेकेंड में देखिए आपका होता है समांतर क्रम। समांतर क्रम क्या है वो जान लीजिए। जिस परिपथ में सभी घटक समांतर क्रम में जुड़े हो उसे समांतर क्रम कहते हैं। इसमें हर एक घटक पर समान वोल्टता उपलब्ध होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, देखिए तेरह नंबर आपका क्या दिया हुआ है, गुर्दे, गुर्दे को गुर्दे दो बीन आकार के अंग होते हैं जिसमें प्रत्येक का आकार एक मुट्ठी जितना होता है। प्रतिदिन दो गुर्दे लगभग 120 से 150 काट खून को फिल्टर करती है और उनसे एक से दो काट मूत्र का निर्माण करते हैं, जिसमें कचरा और अतिरिक्त तरह पदार्थ होते हैं। फिल्ट्रेशन इकाई को क्या कहते हैं, मूत्रवाहिनी, न्यूरॉन्स, मूत्रमार्ग, नेफ्रॉन्स। तो वो हम लोग जो थर्टीन का बिल्कुल राइट जो आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि नेफ्रॉन्स कहते हैं, ठीक है। देखिए प्रत्येक वृक्क यानी कि किडनी में लगभग एक लाख तीस हजार सूक्ष्म नलिकाएं होती हैं, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, नेफ्रॉन कहते हैं, ठीक है। और नेफ्रॉन को किडनी की कार्यात्मक इकाई या फिर कह सकते हैं उत्सर्जन इकाई या फिर फिल्ट्रेशन इकाई भी कहते हैं, ठीक है। देखिए रुधिर से और सभी उत्सर्जित पदार्थों को हटाना और आवश्यक पोषक तत्वों को रुधिर में बनाए रखना, ये दोनों कार्य वृक्कों के भीतर नेफ्रॉन द्वारा ही संपन्न होता है, समाप्त होता है। राइट, नेक्स्ट चलिए चौदह नंबर में देखिए, प्रत्येक कण प्रत्येक दूसरे कण को अपनी ओर आकर्षित करती है। प्रत्येक कण दूसरे कण को अपनी ओर आकर्षित कर, करता रहता है। इन दो कणों के बीच का आकर्षण बल उन कणों की संहतियों के गुणनफल का समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये किसका नियम है? जड़त्व का नियम है कि गति का नियम है कि न्यूटन का पहला नियम है या फिर गुरुत्वाकर्षण का नियम है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुरुत्वाकर्षण का नियम। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए गुरुत्वाकर्षण नियम न्यूटन ने दिया था, वो सारे एग्जाम में पूछा गया कि गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया था, तो न्यूटन ने ही दिया था। और इसके अनुसार किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल पिंडों के द्रव्यमानों की गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उनके दूरी वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, देखिए पंद्रह में आपका क्या दिया हुआ है, आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार आवर्त में जब हम बाईं से दाईं ओर, ठीक है, देखिए ध्यान से आप लोग सुनिएगा क्या बोल रहा है प्रश्न। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार आवर्त में जब हम बाईं से देखिए बाईं से दाईं ओर जाते हैं तब संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन की संख्या एक से क्या होती है, घटती है, बढ़ती है, गुना होती है, बदलती नहीं है। क्या होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बढ़ता है। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए आधुनिक आवर्त सारणी के जनक मोस्ले हैं। आधुनिक आवर्त सारणी के जनक कौन है? मोस्ले हैं। और इसके अनुसार तत्वों के गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। इसमें कुल सात आवर्त होते हैं एवं अठारह वर्ग होते हैं। कितने वर्ग होते हैं? अठारह होते हैं। आवर्त में जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तब संयोजकता कोश की इलेक्ट्रॉन की संख्या एक इकाई से बढ़ती है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए सलोम देखिए आपका दिया हुआ है, सूक्ष्मदर्शी के नीचे एक पत्ते के अनुप्रस्थ काट में दिखता है कि कुछ कोशिकाओं में हरे रंग है ना, क्या है, हरे रंग के बिंदु होते हैं। या हरे बिंदु कोशिकाओं का हिस्सा होते हैं जिनको क्या कहते हैं, और उनमें क्लोरोफिल होता है। जाइलम कहते हैं, फ्लोएम कहते हैं, क्यूटिकल्स कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए हरित लवक या फिर क्लोरोप्लास्ट एक प्रकार का कोशिकांग है जो सुकेंद्रिक पादप कोशिकाओं में और शैवाल्य कोशिकाओं में ये पाया जाता है। ठीक है, देखिए हरित लवक प्रकाश संश्लेषण द्वारा प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। इनका हरा रंग इनमें उपस्थित क्लोरोफिल रसायन के कारण है, जो प्रकाश संश्लेषण में अत्यावश्यक है। माना जाता है कि नील हरित शैवाल नाम के जीवाणुओं से हरित लवकों का विकास हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है सत्रह में देखिए आपका दिया हुआ है, एक स्वस्थ वयस्क में गुर्दो लीटर प्रति दिन होता है, जिसे प्रारंभिक निस्संदेह लगभग कितना होता? एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, एक सौ सत्तर, एक सौ पैंसठ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी कि एक सौ अस्सी होता है। ठीक है, देखिए किडनी द्वारा रुधिर से उत्सर्जित पदार्थों को दो चरणों में हटाया जाता है। पहला है फिल्ट्रेशन द्वारा, दूसरा है पुनर्व क्या है पुनर्वशोषण द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है अठारह नंबर में देखिए आपका दिया हुआ है, इनमें से कौन सा आर पर्यावरण संरक्षण के तीन आर में से एक नहीं है? रेडियोस, रिसाइकल, रिमोल्ड और रीयूज। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा एकदम वो अठारह का सी नंबर ऑप्शन, यानी कि रिमोल्ड। ठीक है, तो हम लोग इसके बारे चलिए और थोड़ा संक्षेप में जान लेते हैं। तो देखिए पर्यावरण संरक्षण के तीन आर है। ठीक है, पर्यावरण संरक्षण के कितने आर है? देखिए उन्नीस में आपका दिया हुआ है, प्रतिविषाणुक औषधियाँ रूप से उपयोग की जाने के उपचार के लिए विशेष वाले एक वर्ग है। जीवाणुक संक्रमण, विषाणु संक्रमण, शैवाल युक्त संक्रमण, कवक संक्रमण। तो हम लोग को बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का बी नंबर, यानी कि विषाणु संक्रमण। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपका दिया हुआ है, लेंस की शक्ति को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? इसकी फोकस दूरी का व्युत्क्रम, इसकी फोकस दूरी के समान, इसकी फोकस दूरी के गुणज, इसकी फोकस दूरी के व्यवकलन। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि इसकी फोकस दूरी के व्युत्क्रम। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आज की हम लोग का यहाँ पे क्लास समाप्त होती है। ठीक है, तो आप लोग को बीस में कितना क्वेश्चन सही हुआ आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सके और सभी लोग जान सके कि किस प्रकार का science का प्रश्न बनता है, नहीं बनता है, और पिछले एग्जामिनेशन में किस प्रकार का प्रश्न आता है, नहीं आता है। इन सभी को एनालिसिस करना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो आप लोग शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आप लोग joharexam नए होंगे तो बोलेंगे joharexam को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी इसी प्रकार का आप लोग वीडियो आएगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। ठीक है।